मैं आरपी शुक्ला, भौतिक विज्ञान का पहला लेसन बिंदु आवेश तथा विद्युत क्षेत्र में आवेश तथा कूलाम के नियम के बारे में बताएँगे। आवेश क्या होता है? आवेश दो प्रकार का होता है, एक धनावेश होता है तथा ऋणावेश होता है। धनावेश में और जब कोई भी दो समान आवेशों को या सजातीय आवेशों को बिल्कुल पास पास लाया जाता है तो उनके बीच प्रतिकर्षण बल कार्य किया जा करता है, अर्थात उनके बीच प्रतिकर्षण बल कार्य करेगा तथा दो ऋणावेशों को भी अगर हम पास पास लाएँगे तब भी उनके बीच प्रतिकर्षण बल कार्य करेगा। अगर एक धनावेश दूसरा ऋणावेश को पास पास लाएँगे तो उनके बीच आकर्षण बल लगता है। इन्हीं आवेशों के संदर्भ में कूलाम ने एक जो था नियम दिया था। इन्होंने ये बताया था कि अगर किन्हीं दो बिंदु आवेशों के बीच, अगर किन्हीं दो बिंदु आवेशों को पास पास रखा जाए तो उनके बीच या तो आकर्षण बल कार्य करता है या प्रतिकर्षण बल कार्य करता है, और यह आकर्षण या प्रतिकर्षण बल उन आवेशों के गुणनफल के समानुपाती तथा उनके बीच की दूरी के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होता है। अगर दो आवेश हैं, उनके बीच आकर्षण या प्रतिकर्षण बल लगेगा तो उन, उन आवेशों के गुणनफल के समानुपाती तथा उन आवेशों के बीच की दूरी के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होता है। अब हम मान लेते हैं कि दो आवेश Q1 व Q2 हैं, एक दूसरे से स्मॉल r दूरी पर रखे हैं तथा उन आवेशों के बीच लगने वाला आकर्षण या प्रतिकर्षण बल F है। अब हम मान लेते हैं कि दो आवेश एक A और B दो बिंदुओं पर कोई दो बिंदु आवेश Q1 व Q2 रखे हैं, ये दोनों आवेश एक दूसरे से स्मॉल r दूरी पर हैं, तो इनके बीच या तो आकर्षण बल कार्य करेगा या इनके बीच प्रतिकर्षण बल कार्य करेगा। अब हम मान लेते हैं कि F बल इनके इन दोनों आवेशों के बीच में F बल कार्य कर रहा है, यह बल आकर्षण होगा या प्रतिकर्षण बल होगा। तो F बल जो है वो इन दोनों आवेशों के गुणनफल के समानुपाती है, और दूसरी कंडीशन में यह इन आवेशों के बीच की दूरी के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती है, दूरी के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती। अगर समीकरण एक बार दो से एक व दो से। एफ समानुपाती हो जाएगा Q one Q two upon R square. F समानुपाती Q one Q two upon R square. अगर हम इस समानुपाती के चिन्ह को हटाएंगे तो यहां पर बराबर लगाएंगे और बराबर में एक कांस्टेंट लगाते हैं one upon four pi epsilon naught Q one Q two upon R square. ये हमारा सूत्र बन जाता है। और one upon four pi epsilon naught एक नियतांक है, one upon four pi epsilon naught एक नियतांक है, इसका मान भी होता है नौ गुणा दस की घात नौ न्यूटन मीटर स्क्वायर प्रति कूलाम स्क्वायर, इसका ये मात्रक है। One upon four pi epsilon naught एक नियतांक है, इसकी वैल्यू नियत रहती है, ये जो है कभी भी चेंज नहीं होती है। इसका मान नौ गुणा दस की घात नौ न्यूटन मीटर स्क्वायर प्रति कूलाम स्क्वायर होता है। ये हमारा जो है सूत्र हो जाता है। अगर हम इसमें एप्सिलॉन not देखें तो एप्सिलॉन not जो है निर्वात की विद्युतशीलता होती है, निर्वात की वैद्युतशीलता, इसका भी मान 8.85 into ten to the power minus twelve, इसके मात्रक का ये जो है बिल्कुल अपोजिट होता है, कूलाम स्क्वायर प्रति न्यूटन मीटर स्क्वायर। ये दोनों मात्रक आपस में अपोजिट होते हैं। इस सूत्र से हम निर्वात की विद्युतशीलता की विमा भी निकाल सकते हैं। इसमें F बराबर one upon four pi epsilon naught Q one Q two upon R square है। इसको हम क्रॉस मल्टीप्लाई भी कर सकते हैं, तो F into four pi epsilon naught into R square equal to Q one Q two. अगर हम यहाँ से एप्सिलॉन not की वैल्यू निकालेंगे तो Q one Q two upon four pi into F into R square हो जाएगा। तो एप्सिलॉन not equal to ये दोनों आवेश हैं, आवेश की विमा एटी होती है। अब ये दो बार है तो इसको दो, दो बार लिख लेंगे। फोर पाई एक कांस्टेंट है, कांस्टेंट विमाहीन होता है, इसकी कोई भी विमा नहीं होती है। एफ बल है, बल की विमा होती है M L T minus two. R दूरी है, दूरी की विमा एल होती है तो एल टू हो जाएगा। तो ए एप्सिलॉन not जो होगा यहां पर इन दोनों की गुणा कर देंगे तो ए टू टी टू हो जाएगा और नीचे M L three T minus two. तो ये बीमा यम ऊपर जाएगा तो माइनस वन, यल भी ऊपर जाएगा तो यल माइनस थ्री, और टी टू और ए पावर माइनस की है, ए ऊपर जाएगी प्लस की हो जाएगी तो टी फोर हो जाएगा और ए टू हो जाएगा। ए बीमा हो जाएगी अब साइलेंट नॉट की, अर्थात निर्वात की विद्युतशीलता की बीमा M minus one L minus three T four A two हो जाएगी।